कि देश के नवजवानों को हूनर मिले और ऐसे आउसर मिले और हम इंविस्ट्री 4.0 उसके लिए मैंट पावर को तैयार करते हुए आगे बढ़ने की दिसामें काम कर रहे हैं आदेनिय अद्धिक जी यहां महंगाई को लेकर के अब काफी कुछ बाते की गई है मैं जुरूर चाहूंगा कि देश के सामने कुछ से चाहिए आनी चाहिए इत्याद गवाह है जब भी कॉंग्रेस आती है महंगाई लाती है मैं कुछ वक्ते वे इस सदर्ण में आज कहना चाहता हूं और किसी की अलोचना करने के लिए नहीं कह रहा हो लेकिन हो सकता है हमारी बात जो समझने पाते हैं वह अपने लोगों की बात को समझने का प्रयास करेंगे कहा गया था कभी और किसने कहा था मैं बात में कहूंगा हर चीज की किमत बढ़ जाने की वज़े से मुसिबत फैली है आम जिनता उनमें फसी है यह स्टेटमेंट अपक्ट किसका है यह कहा था हमारे पंडित नहरू जी ने लाल के लिए से कहा था उस समय हर चीज की किमत जैसे मुसिबत फैली है आम जिनता उनमें फसी है यह समय की बात है उन्हेंने माना खलाल के देज़े चारों तरब महंगाई बड़ी है अब इस वक्तके के दस साल के बाद नहरूचे कि लिए दस साल के बाद एक और वक्त का कोट आपके सामने रहता हूं आप लोग मैं कुछ दिक्कतों में हैं परेशानियों में हैं महंगाई की वजह से कुछ तो लाचारी है पूरी तौर से काबू की बात नहीं हो पा रही हमारे इस समय में हाला कि वो काबू में आएगी दस साल के बाद भी महंगाई के यही गीत कहे गए थे और यह किस ने कहा था फिर से यह बारा साल हो चुके लेकिन हर बार महंगाई कंट्रोल में नहीं आ रहे हैं महंगाई के का आपको मुसिवत हो रही हैं इसी के गीत गाते रहे थे हैं अद्र जी अब मैं एक और भाषां का हिसा परणा है जब देश आगे बढ़ता है तो कुछ हद तक किमते भी बढ़ती हैं हमको ये भी देखना है कि जो भी आवशक बस्तु है उनकी कीमत को कैसे थामे ये किस ने कहा था हिंद्रा गांदी जी ने कहा था 1974 में 1974 में जब देश में सारे तुना ने दर्वाइजे ताले लगा दिये तो लोकों को जैलमा बंद कर दिया था तीस परसंट बेंगाई थी तीस परसंट हादनी अब्डेक जी अपने भाशार में यहां तक कहा गया था क्या कहा था आप चोंग जाएंगे उन्होंने कहा था अगर जमीन न हो यहने कुछ पैदावर के लिए जमीन न हो तो अपने गमले और कनस्तर में सब्जी उगा लें यह सी सलाएं उच्छे पद पर बैठे हुई लेक दिया करते थे जब देश में देश में बहें घाय को लेकर करके दो गाने सुपर हिट हुए थे हमारी देश में घर घर घाये जाते थे एक महंगा ही मार गई और दूसरा महंगा घाय आहन कखाए जा हम दायन खाए जाते हैं और यह दो मों गाने ने कॉंग्रेस के शासनकाल में आए है कि आधन यद्धिक जी कौन यूपी के साथनकाल में महेंगाई डबल डिजिट में महेंगाई थी जिसको नकार नहीं सकते हैं और उपी का सरकार का तर्क क्या था जी असम्वेदन सिल्ता ये कहा गया था कि महेंगी आइसक्रीम खा सकते हो तो महेंगाई का रोना क्यों रो रहे हो ये कहा गया था ये कहा गया था जब भी कॉंग्रेस आई है उसने महेंगाई को ही मजबुत किया हादम नियतिक जी हमारी सरकार ने महेंगाई को लगाताम नियंत्रण में रखा है दो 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 युद्ध के बावजूर और सो साल में आए सबसे बड़े संकट के बावजूर महेंगाई नियंत्रण में है और हम कर पाए अधनिय अधिक जी यहां पर बहुत गुसा व्यक्त किया गया है जितना होसे का उतने कठोर सब्द में गुसा व्यक्त किया गया है उनका दर्द मैं समझता हूं उनकी मुसीबत और यह गुसा मैं समझता हूं क्योंकि तीर निशाने पर लगा है बस्टा चापर एजन्सिया एक्सल ले रही है उसको लेकर भी इतना गुस्सा क्या क्या शब्दों का प्रयोग किया जा रहा है अधिन्यद्रग जी दस साल पहले हमारे सदन में पार्लमेंट में क्या चर्चा होती थी सदन का पूरा समय गोटालों की चर्चा पर जाता था प्रस्टाचार की चर्चा पर जाता है लगातार एक्षन की डिमांड होती थी सदन यहीं मांग करता रहता था एक्षन लोग एक्षन लोग एक्षन लोग वो कालखन देश देखा है चारों तरह प्रस्टाचार की खबर रोज रब्रा और आज जब ब्रस्टाचारियों पर एक्षन लिया जा रहा है तो लोग उनका समर्तन में हंगामा करते हैं अधनिय अधनिय जी इनके समय में एजन्सियों का सिर्फ और सिर्फ राजिन्ति गुपियों के लिए उप्यों किया जाता था बागी उनको कोई काम करने नहीं दिया जाता था अब आप देखिए उनके कालखें में क्या हुआ प्येमले एक के तहट हमने पहले के मुकामले दो गुने से अधिक केस दर्ज दिये हैं कांग्रेस के समय में एडी ने पांच हजार करोड रुपिये के संपति जब्त की है हमारे कारकाल में एडी ने एक लाग करोड रुपे के संपति देश का दूता हुआ माल देना ही पड़ेगा और जिनका इतना सारा माल पकड़ा जाता हो नोटों के डेर पकड़ी जाते हो और अधिर बाबु तो बंगाल से आते हैं देखें हैं नोटों को डेर होना ने तो किस-किस के घर में से पकड़ी जाते हैं किस-किस राज्यों में पकड़ी जाते थे यह देश देश नोटों के धेश डेक डेकर करके चौक गया है लेकिन अब जन्ता को आप मुरज नहीं बना सकते हैं जन्ता देख रही है कि किस प्रकार से कि यूपीय सरकार में जो प्रस्टाजार की बाते होती थी उसका टोटल दस-पंद्रा लाग करोड कर रहा है चर्चा होती थी हमने लाखो करोड के घोटा ले तो अटकाएं लेकिन उन सारे पैसों को गरीबों के काम लगा दिया गरीबों के खल्यान के लिए अब विच्वालियों के लिए गरीबों को लूटना बहुत मुश्किल हो गया है डारेक बेनिफिट ट्रासफर जंदने काउं आधार मोबाई उसकी ताकत पहचानी है तीस लाख करोड रुपय से ज्यादा रकम हमने लोगों के खाते पे सीधी पहुंचा है और अगर कॉंगरेस के प्रधान मंत्री ने कहा था कि एक रुपया भेजते हैं पंद्रा पैसे पहुंचते हैं अगर उस भेजे हैं अगर उनका जमाना होता तो कितना रुपया कहां चला जाता इसका हिसाब लगाई है 15 परसंट बुश्किल से लोगों के पास पहुंचता बागी सब कहां चला जाता हमने दस करोड फरजी नाम हटाए है अभी लोग पूतेन पहले इतना आकड़ा था क्यों कम हुआ आपने ऐसी व्रवत्ता बनाई थी जिस बेटी का जन्म नहीं हुआ जन्म नहीं हुआ उसको आपके यहां से विद्वा पेंशन जाते थे और ऐसे सरकारी योजनाओं को मारने की जो रास्ते थे ने दस करोड फरजी नाम बंद किये जो परिशानी है ने इन चीजों की है पिक रोज मर्रा की काय उनकी बंद हो गए है अधर नियते जी हमने यह फरजी नामों को हटाने से करीब करीब तीन लाग करोड रुपया पर जलत हासों में जाने से बचाएं देश के टैस्ट पेर का पाई पाई बचाना और सही काम में लगा इसके लिए हमने जीवन खापा रख रहे हैं सभी राजनितिक दलों को भी सोचने की जरूरत है और समाज में भी जो लोग बैठें उनको देशने की जरूरत है आज देश का दुर्भाग है पहले तो क्लास्रूम में भी कोई अगर चोरी करता था किसी की कॉपी करता था तो वो भी कि दस दिन तक अपना मूँ किसी को दिखाता नहीं था आज जो ब्रस्टाचार के आरोब जिन पर सिद्ध हो चुके है जो जेलों मैं समय निकाल करके परोल पर आए आज बॉसिंग मशीन से भी बड़ा कंदे पर लेकर के महिमामंदन कर रहे हैं इसे चोरों का सार्वजनिक कर दो जी मंनाません है कहां ले जाना चाहते हो देश को दो जो सजा हो चुकी है मैं ये तो समझता हूं कि आरोब जो है उनके लिए तो आप लोजて सकते लेकिन जो गुनासीत हो चुका गी शो बाल चुकर ग安 कि ऐसे लोगों का महिमामंदन करते हैं कौन सा कल्चर देश की अभावी पीडी को क्या प्रेलना देना चाहते हैं कौन से रास्ते है और ऐसी कौन से आपकी मजबूरी है कि और ऐसे लोगों का महिमा मंदर किया जा रहा है उनको महान बताए जा रहा है जहां सम्मिधान का राज है जहां लोग कंत्र है मानिय दजी ऐसी बाते बलंबी नहीं चल सकती है यह लोग लिख करके रखें यह महमा मंदर का काम चल रहा है उनका वह अपने ही खात्मे की चिठ्थी पे सिगनेचर करें है लोग अधेड़िय जांच करना के एजंस्यों का काम है एजंस्या स्वतंत्र होती है और सम्मिधान निए उनको स्वतंत्र रखा हुआ है और ज़ज करने का काम न्याय दिश्का है और वो अपना काम कर रहे हैं और अद्धेजी मैं इस पवित्र सदन में फिर से दोहराना चाहूंगा जिसको जितना जुल्म मुझ पर करना है कर ले नख मेरी प्रस्टाचार के खिलाब लड़ाई चलती रही है। चिसने देश को लूटा है उनको लोटा ना पड़ेगा। gli मैं डेश को इस सदं की पम रे जगह से वादा कॉधा जिसको जो है। लगा लें लेकिन देश को लूटने नहीं दिया जाएगा और जो लूटा है और लोटाना पड़ेगा अधनिय अधिक जी देश शुरक्षा और सांति का एसास करना अधिस दप पिछले दस वर्ष की तुलना में सुरक्षा के चेत्र में देश आज वाकई ससक्त हुआ है आतंगवाद नक्सलवाद एक छोटे डायरे में अपसिंता हुआ है लेकिन भारत की जो टारिज्यम के प्यति जीरो टॉल्रंस नीती है आज पूरे विश्व को भी भारत की इस नीती की तरब चलने के लिए मजबूर होना है भारत की सेनाएं सीमाओं से लेकर के समंदर तक अपने सामर्थ को लेकर के आज भी हमें हमारी सेना के परात्रम पर घर्व होना चाहिए हम कितना ही उनके मोरल तोड़ने की कोशिच करें है मुझे मेरी सेना पर भरोसा है मनुकर सामर्थ को देखा है कुछ राजनेता सेना के लिए हलके फुलके शब्द बोल दें इससे मेरे देश की सेना डिमरलाइज होगी एक सपनों में कोई रहते तो निकल जाए देश के मुड को वो खतम नहीं कर सकते हैं और किसी के एजन्ट बन करके इस प्रकार की भाषा अगर कहीं से भूपती है कि देश कभी स्विकार नहीं कर सकता है और जो खुले आं कि देश में अलग देश बनाने की वकालत करते हैं जोडने की बाते छोड़ो तोड़ने की कोशिस करिया रहे आपके अंदर क्या पढ़ा हुआ है क्या इतने टुक्ड़े करके भी भी आपके मन को समाधान नहीं हुआ है बेश के इतने टुक्ड़े कर चुके हुआ और टुक्ड़े करना चाहते हो कब तक करते रहोगे आदनी अद्धर जी इसी सदन में अगर कश्मीर की बात होती थी तो हमेशा चिंता का स्वर निकलता था छिटा कजी होती थी आरोप प्रत्यारोप होते थे आज जम्मु कश्मीर में अभूत्पुर्व विकास की चर्चा हो रही है परियत्न लगातार बर रहा है जी ट्वेंटी समीट होती है वहां पुरा विश्वाज उसकी चलाना करता है कि अर्टिकल 370 को लेकर के कैसा हुआ बनाके रखा था कश्मीर के लोगों ने जिस प्रकार से उसको गले लगाया है कश्मीरी जनता ने जिस प्रकार से गले लगाया है और आखिर के समय से किसकी देन थी किसने देश के माथे पर मारा था किसने बानत के समिधान के अंदर इ जो समसाय जेलनी पड़ी उसके मूल में उनकी ये सोच थी और उसी का परणाम है देश को भुकत्ता पड़ी जम्मू कश्मीर के लोगों को देश के लोगों को नहरूजी की गल्तियों का बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी अधन्य अधन्य fullness जी वो वले गल्तियों करके गए लेकिन हम मुचिबते जेल करके भी गल्तियों सुधाने के लिए अमिरी कोशित जानी रखे हम रूकने वाले ने के हैं अम देश के लिए काम करने के लिए निकले हुए लोग हमारे लिए नेशन फरस्थ है आदेनियति जी, मैं सभी राजनिती डेलों के नेताओं से आग रहे करूँगा, सभी मानने सदोस्यों से आग रहे करूँगा, भारत के जीवन में बहुत बढ़ा आउसर आया है, वैश्भिक परिवेश में भारत के लिए बढ़ा आउसर आया है, एक नए आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ने का आउसर आया है राजिनिति के अपनी जगा पर होती है आरोब प्रत्यारोब अपनी जगा पर होता है लेकिन देश से बढ़कर कुछ नहीं होता है और इसलिए आगे मैं निमंतर देता हुआ कंदे से किंदा मिला करके हम देश के निर्मान के लिए आगे बढ़े हैं राजिरीति में किसी भी जगा पर रहते हुए भी राष्ट्रे निर्मान में आगे बढ़ने में कोई रुकावट नहीं है अब इस राह को मच मैं आपका साथ माग रहा हुए मैं विश्व के अंदर जो आउसर आया है उस आउसर को भुणाने के लिए आपका साथ माग आपका सयोग चाहता हूँ 140 करोड देशवास्यों की जिन्दगी को और सम्रुद्ध बनाने के लिए और सुखी बनाने के लिए लेकिन अगर आप साथ नहीं दे सकते हैं और अगर आपका हाथ इंटे फैकने पर ही तुला हुआ है तो आप लिख करके रखिए आपकी हर ईट को मैं विख्षिद भारत क सपने के लिए लगा कॉ सपने को सम्रुद्ध की और ने के जाएंगे के जितने पत्थर उच्षालने, उच्षाल दिये है आपको हर पत्थर भारत के संपने को सपने को बनाने के लिए हर पत्थर को मैं काम में ले लूँगा ये भी मैं आपको दिविश्वाद दिलातु है आदे ने दिख जी बजानता हूं साथियों की तकलीफ हैं जानता हैं लेकिन वो जो कुछ भी बोलते हैं मैं डुकि नहीं होता अण डुकि होना भी नहीं चाहिए क्योंकि मैं जानता हूं ये नामदार है हम कामदार है और हम कामदारों को तो नामदारों से सुनना ही परता है तो नामदार कुछ भी कहते रहें कुछ भी कहने का उनको तो जनमेजात अधिकार मिले हुई हैं और हम कामदारों को सुनना होता है हम सुनते भी रहेंगे और देश को सहचते भी रहेंगे देश को आगे बढ़ाते रह आज़े भी में आजानी राजपदीची को समर्भदन करने के लिए बोलने से आउसकिया। है अज़ानी राजपदीची कि बुदिबोजन को समर्भदन देते हुए लिए दन्यवाद प्रस्ताव पर आभार व्यक्त्य करते हुए मेरी वानी को जुरान देचाओं। पालिखन वालिखन, पालिखन, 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 पालिखन दान्यवाद प्रस्ताव पर स्रीमती अपुरुपा पोद्दार और एनके प्रेमचंदन ने अपने अपने संशोदन प्रसुद किये हैं अब मैं सभी संशोदों को एक साथ सभा के मतदान के लिए रखता हूं प्रश्ण है कि माने सदश्वदारा प्रसुद सभी संशोदों को स्विकत क्या जाए जो सदश इसके मेरे विचार में निर्ने